हेलो एवरीवन, अभी रेलवे की तरफ से एक न्यूज आया है। ये न्यूज कुछ अच्छा ही मानिए, आप लोग के लिए फायदे का न्यूज है। न्यूज ये है कि रेलवे ने ग्रुप डी को खत्म कर दिया, मतलब ग्रुप डी के पोस्ट को खत्म नहीं कर दिया, पे स्केल को खत्म कर दिया। ये कहने का मतलब ये था जो उससे पहले जो आप लोग जो ग्रुप डी में बहाली होते तो ऑब्वियस बात है ग्रुप डी का मतलब सारी सुविधाएं मिलती थी। अब रेलवे ने उसको अपडेट कर रहा है और रेलवे ने अपडेट करके कर दिया है जो ग्रुप मतलब 1800 से लेके और 4600 गेट पे तक जाएंगे आदमी, वो ग्रुप सी में रखे जाएंगे, ठीक है। और उसके अलावा जो होंगे वो बी और ए में कर दिया जाएगा, ठीक। तो इसमें न्यूज क्या है उसको प्रॉपर देखते हैं, इसके फायदे क्या होने वाले हैं और नुकसान हमको नहीं लग रहा है किसी को होने वाला है, थोड़ा होने वाला है जो ऊपर वाले में थे और वो ग्रुप बी में थे, छियालीस सौ बयालीस सौ वाले बी में माने जाते थे, उसको यदि आप सी में आना पड़ेगा तो थोड़ा लगेगा, मगर उसमें ज्यादा गैरफायदा होने वाला नहीं है। तो इस न्यूज को प्रॉपर देखते हैं। देखिए, रेलवे ने खत्म किया ग्रुप डी, 1800 से 4600 ग्रेड पे के कर्मचारी ग्रुप सी में आए, अठारह अड़तालीस अड़तालीस सौ प्लस वाले ग्रुप ए बी में, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये 1800 से 4600 ग्रेड पे का जो था कर्मचारी अब ग्रुप सी में माने जाएंगे, ठीक है। और अट्ठा और अड़तालीस सौ प्लस वाले को ग्रुप ए और बी में मतलब दे दिया जाएगा, सही। अब देखिए सर, इसमें क्यों दिया गया है, इसका रीजन भी क्लियर है। रीजन ये, पहले आप पहले इसको प्रॉपर देखिए। रेलवे बोर्ड ने ग्रुप डी के ग्रेड को खत्म करने का फैसला लिया है। रेलवे कर्मचारी को ग्रेड पे के अनुसार ग्रुप सी में ही, में ही रखा जाएगा। 1800 से 2800 ग्रेड पे में काम करने वाले जो ग्रुप डी में आते थे अब ग्रुप सी में माने जाएंगे, ठीक है। अब वो ग्रुप सी में आ जाएंगे। एक एवं एक ग्रुप जो अधिकारी वर्ग होंगे, ठीक है, एक ही मतलब होगा वो, जबकि शेष ग्रुप सी के कर्मचारी कहलाएंगे। 1800 से 4600 ग्रेड पे के कर्मचारी एक ही ग्रुप में होंगे जिनको ग्रुप सी में शामिल किया जाएगा, ठीक है। अब यूं क्यों किया गया है इसको देखिए। ग्रुप सी की सुविधाएं का सुविधाओं का मिलेगा फायदा, मतलब जब आप ग्रुप डी में थे तो उसमें ग्रुप सी का जो फायदा था आपको नहीं मिलता था, ये ऑब्वियस बात है ना। यदि ग्रुप डी का जो फायदा था मतलब वो नहीं मिलेगा सी वाले को, मगर जब आप सी में चले गए तो उसका फायदा ले सकते हैं। और ये कारण इसीलिए किया गया है ग्रुप डी को सी में, जो आपको भी वो सारे सुविधाएं मिले जो अन्य कर्मचारी जो सी में काम करते थे उनको मिल रहे थे। उनमें क्या क्या फायदाएं थे उसको देखिए। सबसे पहले तो आपको क्या होता था, अठारह आपको एसी का टिकट नहीं मिलता था, ठीक है। इसमें मेंशन है, देखिए 1800 से 2800 ग्रेड पे कर्मचारी को ग्रुप डी में रखने के कारण उनके ग्रुप सी में मिलने वाली सुविधाएं से वंचित रखा जाता था, करेक्ट बात है। लेकिन ग्रुप डी के ग्रुप सी में आने के बाद इसके इसके थर्ड एसी के नाम एवं टाइप टू और थ्री क्वार्टर मिलेंगे। मतलब आपका थर्ड एसी का पास और टाइप टू और थ्री का क्वार्टर आपको भी एलोकेट किया, कर लिया, कर दिया जाएगा, जो ग्रुप सी के कर्मचारी को कर दिया, किया जाता था। ठीक है, अब आप देखिए इसके लेकर National Railway Federation of India Railway NFIR एवं एआईआरएफ ने रेलवे बोर्ड के समक्ष यह मांग उठाई थी, थी। मतलब ये उससे मांगा गया था और ये अप्रोक्स में क्या कर दिया गया, अप्रूव कर दिया गया है, जिससे आपको ये इसमें जितने थे ग्रुप डी वाले इनको फायदा होने वाले हैं, जो सी में उसको कुछ घटाना फायदा होने वाले हैं, मगर एक टैग लगने ऊपर वाले जो थे छियालीस सौ बयालीस सौ थोड़ा सोचेंगे जो मतलब हम बी के थे तो ए आप सी में चले जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, वो नाम से कुछ नहीं होता, आपका फैसिलिटी में कोई दिक्कत नहीं है। बट आप ग्रुप डी वालों जो ग्रुप डी में अभी काम करते हैं या इस, इस बार आपका मतलब सिलेक्शन होने वाला है, उनके लिए बहुत बड़ी अच्छी खबर है और खबर ये मतलब थोड़ा प्रॉपर सही है, ठीक है ना। तो ये गुड न्यूज ही कहिए और ये गुड न्यूज अच्छा है, ठीक है। Thank you very much.